Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, पिछले कुछ वीडियो से हम लोग बात कर रहे हैं अबाउट video marketing और उसमें जो हम लोगों ने पहला स्टेप लिया है वो है हमारा YouTube चैनल का सेटअप। समझना कि YouTube चैनल का जब हम सेटअप करते हैं उस वक्त हमारे पास कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं, किस तरीके से उन इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स को हमें ऑप्टिमाइज करना, और उसके बाद हम लोग और ज़्यादा चीज़ें भी देखने वाले हैं कि किस तरीके से स्पेसिफिक वीडियोज़ को हम ऑप्टिमाइज करते हैं, यानी कि वीडियो ऑप्टिमाइजेशन हम लोग करेंगे, वीडियो का सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करेंगे, तो उसको भी हम लोग समझेंगे। अभी इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट description. नाउ ये वीडियो description नहीं है, actually we are going to talk about the channel description. This is again a very important thing from channel's point of view, you can not ignore this important element, right. तो सबसे पहले ये देख लेते हैं किस तरीके से कहां पर हमें ऑप्शन मिलता है, इसके थ्रू हम चैनल description चेंज कर सकते हैं या लिख सकते हैं, और उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ें यानी कि लिखते वक्त किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर लॉगिन हूँ, राइट। सो यहाँ पर सीधे आपको जाना है योर चैनल के ऊपर, और योर चैनल के ऊपर आप जाएंगे तो सिंपली आपको कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन मिलेगा। आप कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक कर दें। कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करने के बाद आप अबाउट में जाएंगे और अबाउट में आपको ऑप्शन मिल जाएगा, राइट। सो यहाँ पर अगर आप अबाउट में आएंगे तो अबाउट में जाकर आप फिर अपना description चेंज कर सकते हैं। Now the important thing about this description section is कि यहाँ पर आप को जो कैरेक्टर लिमिट मिलती है वो 5000 कैरेक्टर्स की लिमिट मिलती है। बट किस तरीके से हमें इन 5000 कैरेक्टर्स को यूज़ करना है, इट इज़ नॉट नेसेसरी कि आप 5000 कैरेक्टर्स के पूरे पूरे भर दो, बिकॉज जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ऊपर होनी चाहिए, राइट। और यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिख रखी हैं जो चैनल के description के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं। सो, पहला जो पॉइंट है वो ये है कि first 200 characters are very important, most important thing about your channel will be covered here. यानी कि जो आपके चैनल के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़, आपका चैनल किस बारे में है, किस टाइप के वीडियोस आपके चैनल के ऊपर आएंगे, वो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो फर्स्ट आपके 200 कैरेक्टर्स के अंदर होनी चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहूँगा फर्स्ट 200 कैरेक्टर्स नहीं, बल्कि फ्रॉम uh, 150 भी आप इसको मान के चलेंगे, 150 कैरेक्टर्स के अंदर आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें रखनी है। और अगर इसका रीज़न बताऊं तो लेट मी शो यू. तो यहाँ पर अगर मैं टाइप करता हूँ डब्ल्यू एस क्यूब टेक, तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो चैनल हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर चैनल का description दिख रहा होगा। W S Cube Tech has been established as an information technology company in India, traditional business model is based. Now अगर मैं इसको कॉपी करूँ, ठीक है, ये जितना यहाँ पर कंटेंट लिखा है आप इसको अगर कॉपी करें और इसको कॉपी करके आप देखें जाके, तो लगभग 150 कैरेक्टर्स के आसपास होगी। तो ये जो आपके 150 कैरेक्टर्स होते हैं वो यहाँ पर भी दिखते हैं। तो इट इज़ इंपॉर्टेंट कि यहाँ पर जो आपका चैनल है और उसके बाद चैनल के सब्सक्राइबर्स और वीडियोस हैं, उसके साथ साथ यहाँ पर ये भी दिखता है कि जो आपके चैनल का description है उसकी हाईलाइट एक टाइप की दिखती है 150 फर्स्ट 150 कैरेक्टर। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट है और बहुत लोगों को ध्यान नहीं रहती है, वो हाई हेलो यहाँ पर करते रहते हैं, ठीक है, एक सौ फर्स्ट जो वन फिफ्टी कैरेक्टर्स हैं उसमें आप हाई हेलो मत करो, ठीक है। हाई हेलो अगर लिखना है थोड़ा सा अगर आप लिख दो हाई हेलो और उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ रखो, उसके बाद आप चाहो तो दूसरी चीज़ें कवर कर सकते हो। बिकॉज मैं फ्रॉम uh, अगर मेरा आप रिकमेंडेशन लो तो मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप स्टार्टिंग में हाई हेलो लिख के ये जो स्पेस uh, है उसको वेस्ट कर दो आप, राइट। सो uh, यहाँ पर आप देख रहे हो ये description है और अगर आप इसको एडिट करने जाओगे तो आई बिलीव यहाँ पर आपको पाँच हज़ार जो है कैरेक्टर्स लिखने की लिमिट मिलती है, राइट। फाइव थाउजेंड कैरेक्टर्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो एक पॉइंट तो ये हो गया जो मैंने आपको बताया और उसके पीछे उसका रीज़न भी। Second point, mention the advantages of watching your video. This is again very important कि आपका जो चैनल है वो किस बारे में है और आपको क्या फ़ायदा होगा उस चैनल को सब्सक्राइब करके, आपके वीडियोस को वॉच करके। तो ये बेसिकली उस बारे में है कि आप अपने चैनल के ऊपर जो वीडियोस डालेंगे वो किस तरीके से कम्युनिटी को हेल्प करेगी, अगर कोई सब्सक्राइब करता है तो किस तरीके से उसे हेल्प करेगी, या किस निश में आप डाल रहे हो उस निश में क्या हेल्प मिल रहा है। जैसे मैं बताता हूँ कि भाई आ, अगर आपको फ्री में डिजिटल मार्केटिंग सीखनी है then you can come to our YouTube channel और यहाँ पर आपको इतने सारे वीडियोस मिल जाते हैं डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर एब्सोल्युटली फ्री में, कुछ प्लेलिस्ट के फॉर्म में, बेसिक्स वीडियोस, इंटरमीडिएट लेवल के वीडियोस। तो actually you have to mention all these things कि जो आप यहाँ पर अपने चैनल के ऊपर वीडियोस आप प्रोवाइड कर रहे हो वो किस बारे में और उससे क्या बेनिफिट होने वाला है। Then third point is if you have any schedule do mention your schedule of uploading. This is again a very important thing. वैसे हमने तो ये चीज़ जो है हमारे चैनल आर्ट पे कर रखी है, अगर आप देखते होंगे तो आपको दिखता होगा चैनल आर्ट पे जनरली अभी हमने चैनल आर्ट चेंज की तो उससे पहले जो चैनल आर्ट थी वहाँ पर था कि हमारा जो डेली वीडियोस है वो जो डेली अपडेट्स होती हैं, रेगुलर अपडेट होती है, वो सेवन थर्टी पी एम पे एक वीडियो डेली लाइव होता है डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड। तो इफ यू एनी शेड्यूल, अगर आपका कोई स्पेसिफिक शेड्यूल है then you can definitely mention that schedule also, किस तरीके से आप जो है वीडियोस को अपलोड करें। बिकॉज देखो हो सकता है कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम अपने ही चैनल का एग्जांपल है, for example Monday Tuesday Wednesday हम डिजिटल मार्केटिंग के चैनल जो वीडियोस हैं उनको अपलोड करते हैं, थर्सडे फ्राइडे सैटरडे हम प्रोग्रामिंग से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। तो you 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 just have to mention these things very clearly, right. वो description में होंगी, your audience और the people who are coming to your description will come to know कि आपका जो चैनल है वो एक्चुअली uh, कब अपलोड करता है। This is again a very great practice, right. Then call to action, that is very again important thing, put in the end of the description. हाँ, ये भी नहीं है कि शुरुआत में ही आप कॉल टू एक्शन रख दो, ठीक है। उससे क्या होगा, थोड़ा बहुत जो यूज़र आता है और आपका description पढ़ रहा होता है, यानी व्यूअर आता है आपका description पढ़ रहा होता है, तो वो थोड़ा सा अगर आप देखो तो थोड़ा सा डिस्टर्ब भी हो सकता है। डिस्टर्ब इन द सेंस कि वो कॉल टू एक्शन आपने उसको बहुत शुरुआत में बता दिया, बाकी की इन्फॉर्मेशन उसने मिस कर दी और बाकी की क्या इन्फॉर्मेशन उसने पढ़ी नहीं, तो ऐसा नहीं करना है आपको, आपको कॉल टू एक्शन को नीचे इंक्लूड करना है, ठीक है, description के एंड में इंक्लूड करना है। यहाँ पर आप देखो आ, जो एक एग्जाम्पल है वो यहाँ पर दिया हुआ है। If you are interested in this channel, make sure to subscribe and click the notification button so you never miss my videos, right? So this is again a very basic and, uh, very, uh, we can say that very important call to action that you have to mention in the description. हो सकता है दो आप call to action mention करना चाहें, but is again a very basic and one, one of the most important call to action, uh, with respect to YouTube channels. Then also use keywords in description. This is something very, uh, technical. And now, uh, यहाँ पर जो keywords की अगर हम बात करें तो the keywords are like, uh, these keywords should not be video oriented. जैसे अगर मैं डिजिटल मार्केटिंग की बात करता हूँ अपने चैनल के ऊपर, फॉर एग्जांपल डिजिटल मार्केटिंग की बात करता हूँ मैं अपने चैनल के ऊपर, then actually I will not talk about how to make images, uh, from Canva, right? How to make images और how to make, uh, photos on Canva, how to edit photos on Canva. तो ये जो, uh, ये जो टॉपिक है, it is topic of a video, right? तो ये हमारे लिए कीवर्ड नहीं होगा, राइट? हमारे लिए कीवर्ड क्या होगा? Digital marketing, free digital marketing, uh, uh, videos, right? Digital marketing videos for beginners, digital marketing video tutorials, digital marketing video tutorials in Hindi. These are the keywords for us. So you can, you can actually find out what, uh, what are the different keywords that actually represent your channel. वो keywords जो आपको channel को represent करते हैं, then you can definitely use those keywords in the description. Then can include social links. Uh, this is again very important, but I'll suggest don't use social links, uh, at the top of or the top of your description. Always use them at the bottom of your description or the end of your description. Then can include progress milestones with reference to your channel. This is again a very important thing. See, suppose you have created, uh, uh, you have created your channel today, and within, within 30 days, uh, within 30 days you have made like, uh, uh, 1000 subscribers, right? You have gained 1000 subscribers. You can write, uh, जब भी आपने अपना चैनल बनाया उसके बाद first 30 days, right? First 30 days and, uh, first 30 days आप लिख सकते हो 1000 subscribers, right? Then from 30 whatever the date is, ठीक है, वहाँ से आप डेट भी, uh, मेंशन कर सकते हो, राइट? फॉर एग्जांपल मैं मानता हूँ 1 अगस्त से लेकर आपने, uh, 31 अगस्त तक again, uh, you, you were like 3000 plus subscribers, right? तो ये, ये आप कुछ माइलस्टोन्स, आपके चैनल की कुछ आइडेंटिटी, सपोज, uh, जब कभी भी आपको, uh, जो प्ले बटन्स हैं वो सारे मिले, इन that case वो सारी चीज़ें भी आप मेंशन कर सकते हो। तो इट इज़ एक्चुअली, इसको तो आपको एडिट करना, करना पड़ेगा, but it is again a very nice thing that, uh, you can mention, ठीक है। Then you can use mix language, आजकल बहुत, uh, पॉपुलर है। अगर आप हिंदी इंग्लिश में कंटेंट बनाते, जैसे मैं बनाता हूँ, uh, हिंदी भी मैं यूज़ करता हूँ, इंग्लिश भी यूज़ करता हूँ, तो it's kind of a hybrid. जो मेरे वीडियोज़ होते हैं those are actually kind of a hybrid videos. तो you can use, uh, this kind of language in description also, right? And presentation and clarity is must. You can not ignore this point, right? Because ऐसा ना लगे कि अब प्रेजेंटेशन एंड क्लैरिटी का मतलब देखो थोड़ा बहुत ग्रामर से भी है। अगर आप इंग्लिश में पूरी चीज़ रख रहे हो थोड़ा सा ग्रामर का भी ध्यान रखो, थोड़ा सा नेचुरल लैंग्वेज का भी ध्यान रखो, और ये देखो कि कोई चीज़ मिक्स नहीं हो रही है, ठीक है, बहुत ही कंजस्टेड नहीं हो रहा है, कंटेंट बहुत ज़्यादा कंजस्टेड नहीं हो रहा है। You can put some breaks, जहाँ पर आपको ज़रूरत है आप कुछ ब्रेक्स लगा सकते हैं, जहाँ पर आपको ज़रूरत है कुछ आप लाइंस वगैरह के थ्रू ब्रेक दे सकते हैं, जस्ट लाइक दिस, राइट। आप लाइंस के थ्रू कुछ ब्रेक्स दे सकते हैं, कुछ अगर हाईलाइट आपको करना है तो कैपिटल यूज कर सकते हैं। This is actually related with presentation and clarity. तो इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रख सकते हैं। बाकी मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया किस तरीके से आप जो है description को, description को एडिट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। वो अबाउट में आपको जाना पड़ेगा कस्टमाइज चैनल में और वहाँ से आप कर सकते हैं। Again very important, very important aspect, और ये कि बहुत तरीके से आपके सब्सक्राइबर्स वगैरह को, because once, once traffic is coming to your videos it is important. अगर एक बार आपके वीडियोस के ऊपर ट्रैफिक आने लगा तो it, it becomes very important कि वो ट्रैफिक जो है सब्सक्राइबर्स में कन्वर्ट होना चाहिए। वो सब्सक्राइबर जिन्होंने नोटिफिकेशन की बेल दबा रखी हो, वो सब्सक्राइबर जो आपके लॉयल सब्सक्राइबर्स हों, लॉयल सब्सक्राइबर्स होना या वो सब्सक्राइबर जो आपके जेन्युइन सब्सक्राइबर वो होना बहुत कुछ डिपेंड करता है किस तरीके की वीडियोस, जो है डाल रहे हैं, किस तरीके से आपका इंटरेक्शन है, किस तरीके से आप जो आपके, व्यूअर्स हैं उनसे इंटरेक्ट करते हैं, आपका वीडियो कितना इंटरेक्टिव है, कितने पर्सनलाइज रहते हैं आप, ये सारी चीज़ें भी डिपेंड करती हैं कि आपके जो सब्सक्राइबर्स हैं वो आपसे कितने लॉयल हो गए एंड ऑल, राइट। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से हम description अपना लिख सकते हैं और कुछ जो बेसिक और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है description के पॉइंट ऑफ व्यू से, हम कहें description के ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये सारी चीज़ें थी। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.